हेलो प्यारे बच्चों, तो कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम आपका evs का पार्ट सात यानी लेसन नंबर सेवन, क्या नाम है जिसका, वृक्षों की महिमा पढ़ेंगे। आपके आसपास में कौन कौन से वृक्ष है वो आप मुझे बताना, और वृक्ष क्यों ज़रूरी है, क्या आपको पता है कि वृक्ष क्यों ज़रूरी है? तो चलिए हम ये लेसन पढ़ते हैं और हमें पता चलेगा कि वृक्ष क्यों ज़रूरी है। और फिर मैं आपसे इस लेसन के अंत में कुछ क्वेश्चन पूछूंगा। तो चलिए लेसन पढ़ते हैं। माँ ने वट सावित्री का व्रत रखा था, वह पूजा की तैयारी कर रही थी। यह देखकर गौरी ने पूछा, माँ आज कोई विशेष पूजा है क्या? माँ ने बताया कि आज बड़ वृक्ष की पूजा की जाएगी। इसी तरह अनेकों प्रकार के वृक्षों की पूजा विभिन्न अवसरों पर की जाती है, जैसे आंवला नवमी पर आंवले की, दशा माता के व्रत में पीपल की आदि। वृक्षों की पूजा करके हम उन्हें बचाए रखने का संदेश व प्रयास करते हैं। सरकार द्वारा भी जंगलों को बचाने हेतु वृक्षों के संरक्षण कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। हमें पर्यावरण को संतुलित बनाए रखना है तो हमें न केवल पेड़ बल्कि हमारे आसपास के सभी जीवों को भी बचाना होगा। पूजा की तैयारी करते करते माँ व गौरी का वार्तालाप। अब माँ जो पूजा के तैयारी कर रही थी तो वो गौरी भी पास में बैठ गई और वो बातें करने लगे। तो क्या बातें करते हैं वो, चलिए हम भी पढ़ लेते हैं। गौरी ने पूछा, ऐसा क्यों करना चाहिए माँ? जंगल के वृक्ष नष्ट होने पर जीव जंतुओं के भोजन व आवास की समस्या उत्पन्न हो जाएगी। गौरी, माँ मैंने अमृता देवी के बारे में सुना था, उनके बारे में विस्तार से बताओ ना। माँ, तो हम देखते हैं कि तो आपने भी अमृता देवी के बारे में सुना होगा। तो चलिए अब जानते हैं कि अमृता देवी कौन थी और उसने ऐसा क्या किया था जिसके बारे में आज हम किताबों में पढ़ते हैं। तो माँ ने बताया कि बहुत पहले जोधपुर के राजा को अपने महल को बनवाने के लिए लकड़ियों की जरूरत थी, अतः राजा ने खेजड़ी के वृक्षों को काटने का आदेश दिया। इस पर वहाँ पर रहने वाले बिश्नोई समाज के लोगों ने विरोध किया था। राजा के आदेश पर सैनिक खेजड़ली गांव में वृक्ष काटने गए। जैसे ही सैनिकों ने खेजड़ली वृक्ष को काटना शुरू किया, अमृता देवी बिश्नोई पेड़ों से चिपक गई। कहा, मुझे काटकर ही तुम लोग पेड़ों को काट पाओगे। गांव वाले भी पेड़ों से चिपक गए। राजा के सैनिकों ने अमृता देवी गांव वालों को पेड़ सहित काट दिया।
खेजड़ली वृक्ष को बचाने हेतु तीन सौ तिरसठ लोगों के साथ अमृता देवी बिश्नोई ने बलिदान दिया था। इतिहास में ऐसी घटना नहीं मिलती जहां लोगों ने वृक्षों के लिए अपने प्राण त्याग दिए। इस घटना से प्रेरणा लेकर ही चिपको आंदोलन चलाया गया था। देखिए कितनी बड़ी बात है, पेड़ों को बचाने के लिए तीन सौ तिरसठ महिलाओं समेत अमृता देवी ने अपने प्राण गंवा दिए थे। इतने लोगों ने सिर्फ वहाँ पेड़ बचाने के लिए। ऐसी घटनाएं वास्तव में इतिहास में नहीं हैं। तो जो कुछ ऐसे ही है जो बाद में चिपको आंदोलन को बना चलाने के लिए कुछ उसकी इमेज ऐसे बनाई गई थी। जो महिलाएं हैं वो पेड़ों से चिपक गई थी ताकि उसको काटा ना जा सके, ये संदेश देकर ही चिपको आंदोलन चलाया गया था। गौरी, पेड़ों को बचाने के लिए लोगों ने अपनी जान भी दे दी, क्यों? माँ, पेड़ों को बचाने के लिए लोगों ने अपनी जान दे दी क्योंकि पेड़ पौधे हमें फल, फूल, अनाज, सब्जियां, लकड़ियां, औषधियां व ऑक्सीजन देते हैं। सोचिए और बताइए, आपके आसपास किन किन पेड़ों की पूजा की जाती है? तो हमारे आसपास आंवला, पीपल, बड़, केला, तुलसी आदि पेड़ पौधों की पूजा की जाती है। पता कीजिए कि किस वृक्ष को हमारा राज्य वृक्ष घोषित किया गया है। तो किस वृक्ष को राज्य घोषित किया गया है? राज्य वृक्ष खेजड़ली वृक्ष को हमारा राज्य वृक्ष घोषित किया गया है। वृक्षों को काटने से बचाने के लिए लोगों द्वारा क्या क्या प्रयास किए गए हैं? तो लोगों, लोग समाज को वृक्षों के प्रति जागरूक कर रहे हैं, विभिन्न प्रकार के आंदोलन चला रहे हैं तथा लोगों को वृक्ष, वृक्षों के महत्व के बारे में बता रहे हैं, जिससे कि वे उन्हें न काटे। आपके आसपास किस अवसर पर पेड़ पौधे लगाने की परंपरा है? तो किस किस अवसर पर? तो पर्यावरण दिवस पर, जन्मदिन पर, पूर्वजों के नाम पर या फिर किसी अन्य यादगार दिवस पर पेड़ पौधे लगाने की परंपरा है। नेक्स्ट देखिए, वन संपदा संरक्षण राजस्थान की प्राचीन संस्कृति। भंवर और योगीराज मेला देखकर अगले दिन कक्षा कक्ष में मेले के बारे में चर्चा करते हैं। भंवर, हमारे स्थानीय लोक देवता का मेला देखने में बहुत आनंद आया। मुझे तो मेले प्रांगण में बहुत के पास बहुत बड़ा चारागाह व ओरण देखने को मिला है। योगीराज, ये चारागाह व ओरण किसे कहते हैं? भंवर, मैंने बहुत से पेड़, झाड़ियों और बिना जुताई की ज़मीन देखी। पेड़ झाड़ियों से देखकर लगता है कि यहाँ कुल्हाड़ी से कटाई नहीं होती है। योगीराज, तुम्हें इतनी सारी जानकारी कैसे है? भंवर, मेरे गांव में सभी लोग इस प्रकार की भूमि से लकड़ी नहीं काटते हैं। अधिक जानकारी हम गुरुजी से पूछते हैं। योगीराज, गुरुजी चारागाह और ओरण के बारे में जानकारी दीजिए। तो वो टीचर क्या बताते हैं उनको, देखो बच्चों, हमारे राजस्थान में पर्यावरण को बचाने की जन चेतना वर्षों पुरानी है। गांव के आसपास की भूमि को किसी लोक देवता, लोक देवी, संत और महापुरुष के नाम से संरक्षित करते हैं। यह ओरण भूमि कहलाती है। योगीराज, गुरुजी इस भूमि से गांव के लोग लकड़ी नहीं काटते। तो शिक्षक क्या कहते हैं, हाँ, गांव के लोग इस भूमि से लकड़ी नहीं काटते हैं। गोचर, चारागाह व ओरण भूमि पर संरक्षण का मुख्य कारण स्थानीय लोगों में पर्यावरण चेतना के प्रति आदर भाव है। योगीराज, गुरुजी गांव वाले इस प्रकार की भूमि से संबंधित सरकार के कानून की भी चर्चा करते हैं। शिक्षक, हाँ योगीराज, बिल्कुल सही बात कह रहे हो। गोचर, ओरण व चारागाह भूमि पर स्थानीय लोगों के पर्यावरण चेतना के प्रति आदर भाव एवं पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता होने के कारण राजस्थान सरकार द्वारा कानून बनाकर इस प्रकार की भूमि का संरक्षण किया गया है। योगीराज, गुरुजी पर्यावरण संरक्षण के लिए स्थानीय लोगों में आदर भाव एवं सरकार द्वारा बनाए कानून के ग्रामीण क्षेत्रों में ओरण, गोचर एवं चारागाह भूमि का संरक्षण हुआ है। इसी प्रकार राजस्थान के विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न प्रथा एवं परंपरा द्वारा वन संरक्षित किए जाते हैं। सोचिए और बताइए, आपके आसपास इस प्रकार संरक्षित भूमि को क्या कहते हैं? वृक्षों को काटने से बचाने के लिए गांवों में प्राचीन काल से ही इस प्रकार की जनचेतना थी। आपके आसपास इस प्रकार संरक्षित भूमि को क्या कहते हैं? तो इसी प्रकार भूमि को ओरण कहा जाता है। वृक्षों को काटने से बचाने के लिए गांवों में प्राचीन काल से ही किस प्रकार की जनचेतना थी? तो राजस्थान के गांवों में वृक्षों को काटने से बचाने के लिए प्राचीन काल से ही जनचेतना थी। लोग आसपास की भूमि को किसी लोक देवता, लोक देवी, संत अथवा महापुरुष के नाम से संरक्षित रखते करते थे। गोचर, ओरण व चारागाह के बारे में राजस्थान सरकार ने क्या प्रयास किए? राजस्थान सरकार ने कानून बनाकर गोचर, ओरण और चारागाह भूमि को संरक्षित किया है। चर्चा कीजिए। ये पहले थोड़ा पढ़ लेते हैं। अपने जन्मदिन या नए वर्ष के अवसर पर या कोई विशेष दिवस जिसे आप महत्वपूर्ण मानते हैं, उस दिन एक एक पौधा लगाकर उसे बड़ा करने का संकल्प लें, इसकी पूर्ण देखभाल करें। इस प्रकार हम सब मिलकर वृक्षों को सुरक्षित एवं सुरक्षित रख कर सकते हैं। चर्चा कीजिए, जंगल किसे कहते हैं? क्या बताइए, जंगल किसे कहते हैं? कि रिहायशी इलाके से दूर जहाँ बड़ी मात्रा में पेड़ पौधे होते हैं तथा जहाँ जंगली जीव जंतु रहते हैं, उस स्थान को जंगल कहते हैं। जंगल में वृक्षों की कमी होगी तो क्या होगा? तो आप बताइए कि अगर जंगल में वृक्ष कम होंगे तो क्या होगा? जंगल में वृक्षों की कमी होगी तो पर्यावरण असंतुलित हो जाएगा, हमारे प्राप्त शुद्ध वायु तथा जल आदि नहीं प्राप्त होंगे। थर्ड आपका है, जंगल में वृक्षों के अलावा और क्या क्या होता है? जंगल में वृक्षों के अलावा जीव जंतु होते हैं। क्या आप अपने विद्यालय में पेड़ लगाते हो? जी हाँ, हम लगाते हैं, यहाँ लगाए हुए भी है ना। पेड़ों की देखभाल आप और आपके साथी किस प्रकार करते हैं? कैसे? हमने अपने विद्यालय में लगे सभी पेड़ों को अपने साथियों की टोली बनाकर बांट लिया है, जिसे सभी टोली अपने अपने पेड़ की देखभाल करती हैं तथा उनकी सुरक्षा के विभिन्न उपाय करती है। अब आपको देखिए नीचे तालिका में राजस्थान अभ्यारण्य दिए गए हैं, उनके सामने उन जिलों के नाम हैं जहां वे स्थित हैं। राजस्थान का मानचित्र लेकर उन जिलों को अंकित करो जहां ये अभ्यारण्य स्थित हैं। तो ये देखिए, ये राजस्थान का मैप दिया हुआ है। हमारा राजस्थान कुछ ऐसा दिखता है। तो अभी क्या करना है आपको, आपको राजस्थान का एक मैप लेना है। खाली मैप आपको आपके पास की पुस्तक वाली दुकान पे मिल जाएगा, वहाँ से लेकर आइए। और यहाँ नीचे देखिए जो अभ्यारण्य दिए हुए हैं, जैसे रणथंभौर बाघ संरक्षण राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? सवाई माधोपुर। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान घना पक्षी विहार भरतपुर में है। और राष्ट्रीय मरु उद्यान जैसलमेर बाड़मेर में है। और राष्ट्रीय उद्यान सरिस्का ये अलवर में है। तो आपको सवाई माधोपुर, भरतपुर, अलवर और जैसलमेर बाड़मेर ये इमेज में यहाँ देख के यहाँ से भरना है। तो जैसे देखो ये रहा अलवर, ये भरतपुर, ये रहा बाड़मेर, जैसलमेर और ये लास्ट हमारा कौन सा था? जी हाँ, सवाई माधोपुर। तो यहाँ पे कहाँ है आपको सवाई माधोपुर दिख रहा है? आप जल्दी से इसमें से ढूंढिए कहाँ पे है आपको मिला सवाई माधोपुर। शाबाश, ये रहा छोटा सा सवाई माधोपुर, है ना। तो यहाँ आप भर देना, एक अलवर में, ये भरतपुर में और एक बाड़ जैसलमेर बाड़मेर में था। तो यहाँ आपको उस अभ्यारण्य के नाम लिख देने हैं। नेक्स्ट देखिए खाद्य श्रृंखला। गोरी वनों में रहने वाले जानवरों को खाना कौन खिलाता होगा? जैसे आपके घर पे कोई पालतू है ना, जैसे गाय है, भैंस होगी, बकरी होगी या कुत्ते होंगे, भेड़, तो इनको तो खाना या दूध आप देते हो, लेकिन जो जंगल में है उनको कौन कराता होगा? तो पढ़ते हैं, माँ ने बताया कि जंगल में शाकाहारी जानवर पेड़ पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं एवं मांसाहारी जानवर छोटे जानवरों को खाकर अपना पेट भरते हैं। और देखिए यहाँ पे छोटी सी श्रृंखला दी हुई है, जैसे ये गाजर है तो गाजर को कौन खाता है? खरगोश। खरगोश को कौन खाते हैं? लोमड़ी खा जाती है और लोमड़ी को शेर खा जाता है। उसी तरह जंगल में जानवर है वो शाकाहारी जानवर है, वो साग सब्जियां खाते हैं और मांसाहारी जो जानवर हैं वो एक दूसरे को खा जाते हैं। यहाँ पे आपको सूची बनानी है कि जैसे पौधे हैं तो पौधे को कौन खाता है, तो जैसे जंगल में खरगोश होता है वो साग सब्जियां खाते हैं, उसके अलावा बकरी होती है, उसके अलावा गाय, भेड़ या जंगली भैंसें होती हैं वो ये पौधे खाते हैं। हिरण, तो हिरण शाकाहारी है, हिरण को शेर खा जाता है। मुर्गी, मुर्गी को शियार।
है ना, बीज, बीज को जैसे चूहा खा जाता है, छोटे छोटे बीज होते हैं उनको चूहा खा जाता है। ये चूहा पता नहीं कैसे नहीं लिखा गया, ये लीजिए चूहा। और चूहे, चूहे को फिर कौन खाते हैं? चूहे को बिल्ली, जैसे घरों में होते हैं ना तो उनको भी बिल्ली खा जाती है। चित्रों को देखकर बताओ कौन किसको खाता है। तो देखिए यहाँ पे कोई हरे पौधे हैं तो उसको टिड्डी, ये टिड्डे है जिसको मामा घोड़ा बोलते हो ना, आपके एरिया में इसको क्या बोला जाता है आप कमेंट करना। और ये इसको खा जाता है मेंढक, मेंढक को सांप खा जाता है और सांप को चील या बाज है वो खा जाते हैं। सोचिए और बताइए तोता क्या खाता है? तो आप बताओ तोता क्या खाता है? तो तोता अमरूद, बेर, हरी मिर्च, मक्का ये खाता है। और गाय क्या खाती है? तो गाय घास, भूसा अन्य प्रकार का हरा चारा खाती है। और गिलहरी क्या खाती है? तो गिलहरी अन्न के दाने और फल खाती है। हमने सीखा पेड़ हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं, अतः हमें इन्हें काटना नहीं चाहिए। पेड़ों को सुरक्षित करने के लिए अलग-अलग विशेष क्षेत्र विशेष में इनकी पूजा का महत्व है। खेजड़ी <clears throat> सॉरी खेजड़ी वृक्ष को बचाने के लिए अमृता देवी ने अपना बलिदान दिया, जिसकी प्रेरणा से चिपको आंदोलन चलाया गया। जंगल में एक जीव दूसरे जीव को खाता है, इस प्रकार खाद्य श्रृंखला बनती है। जाना समझा, अब बताइए। अब आपको ये क्वेश्चन दिए हुए हैं, इनके आंसर देने हैं। तो लेसन में हमने पढ़ लिया है, उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। अब हम इसका क्वेश्चन आंसर करते हैं। खाद्य श्रृंखला से आप क्या समझते हैं? पेड़ पौधे एवं जीव जंतुओं के भोजन के आधार पर संबंध को खाद्य श्रृंखला कहते हैं। जैसे पत्तियों को टिड्डा खाता है, टिड्डे को मेंढक खाता है, मेंढक को सांप खाता है और तथा सांप को बाज खाता है। यही खाद्य श्रृंखला है। अभ्यारण्य से आप क्या समझते हैं? तो अभ्यारण्य क्या होते हैं? अभ्यारण्य जीव जंतु तथा बड़े जंगली जानवरों के स्वतंत्र विचरण तथा उनकी देखभाल के लिए बनाए गए स्थानों को अभ्यारण्य कहते हैं। चिपको आंदोलन के बारे में लिखिए। उत्तराखंड के गढ़वाल जिले में वृक्षों को काटने के विरोध में सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में एक आंदोलन चला, जिसमें लोग वृक्षों से चिपक गए थे, इसलिए इस आंदोलन का नाम चिपको आंदोलन पड़ गया।
पेड़ों से होने वाले लोगों की सूची, सॉरी लाभों की सूची बनाइए, मतलब पेड़ों से जो बेनिफिट है हमें। तो जैसे पेड़ों से फल, लकड़ियाँ, औषधीय व ऑक्सीजन प्राप्त होती है। पेड़ों से जानवरों के लिए चारा प्राप्त होता है। पेड़ वर्षा कराने में सहायक हैं। पेड़ पर्यावरण संतुलन में सहायक हैं। तो ये था बच्चों आपका लेसन। यहाँ दिया हुआ है वृक्ष लगाओ और जंगल बचाओ। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा लेसन। कुछ भी चीज़ आपको समझ में नहीं आती है तो बताना। नेक्स्ट लेसन हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। क्या नाम है जिसका? जीव जंतुओं की निराली दुनिया। ओके, आप इसको ध्यान से पढ़ना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।